उधर प्रतापगर से वड़ी कबर जहाँ पर संदिक परिस्तितियों में विभाईता की मौत हुई हमायके वालों ने दहज हत्या का लगाया आरोप एक लाख रुपए वा गुलट ना देने पर घर से भगाया था दरसल 28 फुरुरी को घरस में शादी कारेटरम को लेकर ससुर ससुराल पहुची पती सन मनोज सरोज के साथ कपड़े वा गहने लेकर गई दो दिन बात देवर में फोन पर अंतिमा की मौत की सूचना दी है मृतका की शरीर पर चोट वा खून के निशान का रुप है वलें सब को पोल्स टुमार्टम के लिए भेज जाच पिज़ुटी रानी गंज स्थाना के दुरगर गंज बाजार इलाके का पूरा मामला जहां पर संदिक परिस्तियों में विभाईता की मौत हुए तरसल माय के बालों ने दहल जहत्या का आरोव पर लगाया है और एक लाक रुपए और बुलेट ना देने के चलते घर से भगाया था उधर 28 स्वरवी को घर में शादी कारक्रम्स को लेकर ससुराल पहुची पती मनोज सरोज के साथ कपड़ेवा गहने लेकर गई दो दिन बाद देवर ने फोन पर अंतिमा की मौत की जानकारी दी जिसके बाद पलिस मौक्यार पहुची और पोस्ट माटन के लिश्व को भेजा है म कामला प्रताफगण के रानी गजस्ताना के दुर्गागन शिबाजार इलाके का है अपाची गाड़ी दिया था अपाची गाड़ी दिया था तो फिर भी आए दिन मेरी बहन को मारते थे परिसान करते थे दहेज के लिए बोलते थे कि हमको बुलड चाहिए और एक लाक रुपे कैस पैसा चाहिए और यह लोग मारते थे फिर बीच में यह लोग जगडा तो बीच में गये समझाओं जाके फिर लेकर आए बोले कि अब कुछ नहीं होगा चलो घर पर तो वहां बोले कि घर पर साधी है बोले कि गहाना होना जो हो अपना ले लो सब तो गहाना होना ले लो फिर लोग लेकर गहाना होना सब आए यहां पर तो यह तीसरे दिन की बात ह तो हमारे पास चार बजे रात को फून गया, फून गया कि तुम्हारी बेहन फांसी लगा लिया, फिर जब फून गया तो हम लोग यहां पर आये, तो उसके बाद देखा तो लास को तक्थे भी लिटाए हुए थे, और जो मेरी बेहन तक लाकिटोकिट गहना पहनी थी, उसक आते हैं, इनके उपर बहुत कड़ी से कड़ी कारवाही होनी चाहिए, हमको नयाय मिलना चाहिए, क्या नाम है अपका? मेरा नाम बिर्जेश कुमार है, मैं लड़की का भाई हूँ, बड़ा उससे.